राजस्थान रावणा राजपूत समाज में आज अजमेर कलेक्टरेट पहुंचकर मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन सौंपते हुए स्वर्गीय आनंद पाल के भाई मंजीत पाल की सुरक्षा की मांग की है। समाज के प्रतिनिधियों का कहना है कि आगामी 24 जून से 24 जुलाई तक देश के साथ ही राजस्थान में विशाल रक्तदान शिविर लगाए जाएंगे और इस दौरान मंजीत पाल की सुरक्षा को खतरा हो सकता है। ऐसे में सभी ने रक्तदान शिविर की जानकारी देते हुए मंजीत पाल सिंह की सुरक्षा की मांग की है, जिससे कि रक्तदान शिविर हर्षोल्लास से लगाए जा सके और युवा बढ़ चढ़कर भाग ले सकें।
आनंदपाल जी के छोटे भाई मंजीत पाल जी की सुरक्षा को लेकर आज हम कलेक्टर महोदय के माध्यम से मुख्यमंत्री जी के नाम ज्ञापन देने आए हैं। पूरे ज़िले के प्रतिनिधि मंडल के साथ हम उनकी सुरक्षा की मांग करते हैं, क्योंकि 24 जून से 24 जुलाई तक आनंदपाल जी की पांचवी पुण्यतिथि के अवसर पर पूरे देश और प्रदेश में रक्तदान शिविर आयोजित करेंगे। काफ़ी राजनीतिक षड्यंत्रों के बाद मंजीत पाल जी बाहर आए हैं और अब वो जन सेवार्थ, मानवता की सेवार्थ जगह जगह जा रहे हैं, तो उनकी जान को खतरा है। हम माननीय मुख्यमंत्री जी से मांग करते हैं कि आनंदपाल जी के भाई मंजीत पाल जी को तुरंत सुरक्षा प्रदान करें, ताकि वो जो सामाजिक सरोकार के काम कर रहे हैं एबी डोनर्स ग्रुप के माध्यम से, तो वो बेखौफ होकर, क्योंकि काफ़ी लोग उनके परिवार की जान के पीछे पड़े हुए हैं, अतः उनको तुरंत सुरक्षा दी जाए ताकि वो स्वतंत्रता पूर्वक मानव सरोकार के कार्य कर सकें। पूरे राजस्थान में, पूरे देश में आज आनंदपाल जी के नाम से युवाओं में उत्साह है और राजस्थान में रिकॉर्ड तोड़ ब्लड वो रक्तदान करेंगे। इस बार 24 जून को सामराज में विशाल श्रद्धांजलि सभा और रक्तदान शिविर रखा गया है। यहाँ से कैंप की शुरुआत होगी और 24 जुलाई को बानूड़ा सीकर में बलबीर जी बानूड़ा, जो आनंदपाल जी की सुरक्षा हेतु शहीद हुए, उनकी पुण्यतिथि के दिन हमारे इन कैंपों का समापन होगा। किसी भी जाति, धर्म और इससे परे हटकर 36 कौम आज इस आनंद परिवार से जुड़ी हुई है और इस बार रिकॉर्ड तोड़ रक्तदान के लिए कर रहे हैं। हम माननीय मुख्यमंत्री जी को कलेक्टर साहब के माध्यम से ये निवेदन करने आए हैं कि तुरंत सुरक्षा दे, ताकि मंजीत पाल जी जो आज पूरे राजस्थान और राजस्थान के बाहर जा रहे हैं, उनको किसी भी प्रकार की हानि नहीं हो, क्योंकि उनके साथ करोड़ों लोग जुड़े हुए हैं। शंकर सिंह राठौड़, जिला अध्यक्ष, रावणा राजपूत समाज, अजमेर।